दोस्तों आज का वीडियो बहुत ही अनोखा है। मेरे पास जो multimeter है, multimeter से हम दिखाएंगे एक remote को, डेड remote को कैसे चेक कर सकते हैं और उसके बाद इसका कोई बटन ख़राब हो तो उसको भी कैसे हम repair कर सकते हैं जो carbon ख़त्म हो जाता है। तो ये remote को चेक करने के लिए multimeter का जो डीसी मोड है वो हमको use करना पड़ेगा। तो ये देखिए एक बैटरी का वोल्टेज हम चेक करेंगे पहले। तो इसमें देखिए बैटरी का वोल्टेज सही दिखा रहा है 1.55। तो ये देखिए बैटरी का वोल्टेज, दोनों बैटरी का वोल्टेज सही है। अभी ये देखिए डीसी मोड का use karke हमने बैटरी को चेक कर लिया। अब हम remote को चेक करेंगे तो इसमें कुल टेस्टिंग करना पड़ेगा। तो हमारा जो है कंटिन्यूटी मोड जो है हमको use करना पड़ेगा। तो पहले ये देखिए दोनों प्रॉप को टच करके हम कंटिन्यूटी मोड में सेट कर लेंगे। Multimeter में 0 या 1 दिखाना चाहिए। तो ये देखिए 1 दिखा रहा है। अब हम इससे जो है आ, remote को चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए पहले जो है बैटरी का नेगेटिव और पॉजिटिव है, इसमें multimeter को हम नेगेटिव में नेगेटिव, पॉजिटिव में पॉजिटिव रखेंगे तो इसमें कोई भी वैल्यू शो नहीं करना चाहिए। ये देखिए कोई वैल्यू नहीं शो कर रहा है। अब हम उल्टा जब लगाएंगे multimeter का प्रॉप को, ये देखिए जो हम पॉजिटिव में नेगेटिव और नेगेटिव में पॉजिटिव लगाएंगे तब हमको वैल्यू शो करना चाहिए। वो भी 400 से 500, ये देखिए 540 दिखा रहा है। तो ये जितना कम होगा आपका जो बैटरी बैकअप उतना ज़्यादा मिलेगा दोस्तों। तो ये देखिए बैटरी बैकअप हमारा जितना ओम्स कम होगा उतना ज़्यादा मिलेगा। आप दोस्तों ये एलईडी से हमको जो है बैटरी कनेक्टर का कनेक्शन चेक करना है। ये देखिए हम एक प्रॉप को बैटरी कनेक्टर में लगा दिया, दूसरा एलईडी में लगा दिया, तो इसमें कोई भी ओम्स नहीं दिखा रहा है दोस्तों। तो इसका कनेक्शन कहीं से टूट गया है। तो ये देखिए यही से जो लाइन है, ये लाइन सीधा, ये देखिए सीधा जो है यही से एलईडी तक गया है। ये देखिए यही पे गया है। तो कंटिन्यूटी मिलना चाहिए लेकिन नहीं मिल रहा है। तो कैसे लाइनिंग जो है वो ख़राब हो सकता है, टूट सकता है। तो उसी को हमको multimeter से चेक करना पड़ेगा। तो ये देखिए हम फिर से दिखाते हैं, ये देखिए कोई भी कनेक्शन नहीं है। आप दोस्तों multimeter का जो प्रॉब है आप कोई भी एक साइड में लगा के आप चेक कर सकते हो थोड़ा थोड़ा करके कि कितना तक हमारा लाइन सही है। ये देखिए यहीं पे क्वांटिटी मिल रहा है, मतलब यहीं पे सही है यहीं तक। उसके बाद और थोड़ा देखेंगे आगे, देखिए यहीं पे भी कनेक्शन हमको मिल रहा है। और थोड़ा आगे देखेंगे तो यहीं पे देखिए यहीं पे चेक करना पड़ेगा।
तो ये देखिए यहीं पे भी कनेक्शन हमको मिल रहा है। और थोड़ा आगे देखेंगे तो यहीं पे हम देखेंगे तो यहीं पे हमको कनेक्शन नहीं मिल रहा है। मतलब जो है दोस्तों ये एलईडी से यही तक जो है कनेक्शन हमारा इसके बीच में ही टूटा हुआ है। तो हम इसको अच्छे से चेक करेंगे। ये जो लाइनिंग है वो नाइफ के मदद से हमको थोड़ा सा जो है घिस लेना पड़ेगा दोस्तों, तभी जाके हमको पता चलेगा, क्योंकि यही तक जो लाइनिंग है बना हुआ है इसी में हमारा फॉल्ट है। तो ये देखिए एलईडी से हम चेक करेंगे आप थोड़ा थोड़ा करके। तो ये देखिए यही तक कनेक्शन आ रहा है, उसके बाद यही पे भी आ रहा है, उसके बाद जो है यही पे भी आ रहा है, उसके बाद जो है ये देखिए यही पे हमारा कनेक्शन नहीं आ रहा है। तो ये जो लाइनिंग है यही से टूट गया है दोस्तों। तो हम नाइफ के मदद से क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा करके जो है ऊपर वाला जो एक परत रहता है उसके नीचे ले हिस्से में लाइनिंग रहता है, तो उसको हमको निकालना पड़ेगा घिस के। तो ये देखिए थोड़ा थोड़ा करके हम नाइफ के मदद से इसको जो है घिस के बाहर निकाल लेंगे जो हमारा फॉइल लाइन है, तब जाके हमको पता चलेगा कहीं पे टूट गया है। ये देखिए अच्छे से आपको थोड़ा थोड़ा करके घिस के लाइन को बाहर निकालना है। और दोस्तों मेरा चैनल का वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दीजिए। मैं जब भी वीडियो अपलोड करूंगा आपके पास जो है हमारा वीडियो पहुंच जाएगा नोटिफिकेशन। और दोस्तों प्लेलिस्ट में जाके आप ढेर सारा वीडियो हमारा देख सकते हैं। वीडियो के एंड में आपको वीडियो एंड स्क्रीन में वीडियो मिल जाएगा, आई बटन में भी हमारा वीडियो आपको मिल जाएगा। तो ये देखिए हम एक जंपर कनेक्शन करेंगे, जो बैटरी का कनेक्शन है पॉजिटिव वाला, वही से हम इसका जंपर कनेक्शन करेंगे। एकदम एलईडी के जहाँ पे कनेक्शन हमारा मिलेगा। ये देखिए एक पतला सा हम तांबा का वायर ले लिया है, इसको अच्छे से हम सोल्ड कर लेंगे। इसके ऊपर एक इंसुलेटर रहता है दोस्तों, ये अच्छे से सोल्ड नहीं होता है तो इंसुलेटर को हटाने के बाद आपका जो है सोल्डरिंग हो जाएगा। तो थोड़ा सा हम पेस्ट लगा के इसको अच्छे से सोल्ड कर लेंगे बैटरी कनेक्टर में। ये देखिए हमारा यहाँ पे सोल्ड हो गया है। अब हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा वायर रखेंगे, एलईडी तक हमारा कनेक्शन बनाना है। तो ये देखिए तांबा का वायर है, इसको हम थोड़ा सा घिस लेंगे। इसका ऊपर वाला एक परत रहता है दोस्तों जो कि इंसुलेटर का काम करता है, तो उसको हटाना पड़ेगा, नहीं तो ये अच्छे से सोल्ड नहीं होगा। आपका सोल्डरिंग हो जाएगा लेकिन काम नहीं करेगा। तो इसको अच्छे से हमको सोल्डरिंग करना है तांबा का जो वायर है उसको। उसके बाद हम इसको बोर्ड में सोल्ड कर देंगे। तो ये देखिए अच्छे से इसका ऊपर वाला जो परत है उसको हटाना है। उसके बाद ये जो लाइन टूट गया था, ये देखिए हम यहाँ पे सोल्ड कर देंगे। एलईडी से जो फॉइल लाइन गया है जहाँ तक सही है, ये देखिए हमने सोल्ड कर दिया है। अब जो बैटरी का वोल्टेज दोस्तों जो है एलईडी तक आ जाएगा और बाकी जो जो लाइनिंग में वोल्टेज जाना चाहिए वो तो जा रहा है, लेकिन एलईडी तक नहीं आ रहा है, तो इसलिए हम एलईडी तक एक जंपर लगा दिया है। अब हम remote को सेट करके देखेंगे इसमें कोई भी कनेक्शन आ रहा है कि नहीं। और video के एंड में और भी अच्छा एक ट्रिक्स आपको देखने को मिलेगा, जो कि आपका कोई भी बटन काम नहीं करता है तो उसका कार्बन ख़त्म हो जाता है, तो उसमें कैसे हम चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए multimeter में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। ये देखिए कनेक्शन हमारा आ गया है। अब हम इसको बैटरी लगा के remote को चेक कर सकते। तो इसमें दो बैटरी हम लगा देते। ये देखिए एक एक करके हम बैटरी को लगा देंगे। अब हमारा remote जो है वो काम करना चाहिए हंड्रेड परसेंट, लेकिन किसी एक दो बटन ख़राब हो सकता है, उसको भी हम repair करेंगे। ये देखिए, ये देखिए हमारा remote जो है काम कर रहा है। अभी हम चेक करेंगे, सारा बटन को चेक करेंगे कौन सा बटन काम नहीं कर रहा है। तो ये देखिए सोर्स का जो बटन है दोस्तों ये काम नहीं कर रहा है। remote में बाकी जितना भी बटन है दोस्तों वो काम कर रहा है, सिर्फ एक बटन जो है सोर्स का वो काम नहीं कर रहा है। तो ये देखिए ये वाला बटन दबाने से कोई भी एलईडी ग्लो नहीं हो रहा है और कभी-कभी हो भी जाता है। तो इसका प्रॉब्लम क्या है हम देखेंगे। तो बहुत सारा प्रॉब्लम हो सकता है, इसका भी लाइनिंग ख़राब हो सकता है या इसका जो कार्बन का लाइन रहता है वो भी ख़राब हो सकता है। तो इसको हम अच्छे से घिस के साफ कर लेंगे।
आप लिक्विड का यूज़ कर सकते हैं जो कि घासलेट का ऑयल होता है दोस्तों, उससे भी साफ़ कर सकते हैं, लेकिन आपको हीट करना पड़ेगा उससे साफ़ करोगे तो। तो ये देखिए कार्बन को भी हम थोड़ा सा पोंछ लेंगे। अब इसके बाद जो है वो कार्बन को थोड़ा सा हम सुखा लेंगे, इसमें मॉइस्चर वगैरह रहता है, गला हुआ कार्बन रहता है, तो आयरन के मदद से उसको साफ़ कर लिया, फिर अच्छे से पोंछ लेंगे। तो आप इसका जो है काम करना चाहिए ये वाला बटन, अगर कार्बन के वजह से होता है तो। तो ये देखिए फिर से काम नहीं कर रहा है, तो हम फिर से इसको खोल लेंगे। अब हम बोर्ड में चेक करेंगे, एक ट्वीजर के मदद से चेक करेंगे कि हमारा जो बटन है वो काम कर रहा है कि नहीं। तो ये देखिए दूसरा बटन काम कर रहा है, ये वाला बटन भी काम कर रहा है, लेकिन इसका जो कार्बन का लाइन है दोस्तों स्विच का, वो कार्बन का लाइन जो है दोस्तों वो टूट गया है। तो ऐसा प्रॉब्लम बहुत सारा remote में आता है दोस्तों, कार्बन का लाइन जो टूट जाता है वो बटन काम नहीं करता है, तो उसको बहुत ही आसानी से आप रिपेयर कर सकते हो। वीडियो को पूरा देखते रहो, आपको पता चल जाएगा। तो ये देखिए कार्बन का जो लाइन है दोस्तों वो टूट गया है। कार्बन का जहाँ पे दो बिंदी है वहीं पे तो कनेक्शन आ रहा है, लेकिन वो बिंदी से जो लाइनिंग आ, आता है दोस्तों वो काम नहीं कर रहा है, वो ख़राब हो गया है, टूट गया है। तो अगर ऐसा प्रॉब्लम आता है तो आपको इसको अच्छे से घिस के साफ कर लेना पड़ेगा, या कार्बन का जो लाइन है उसको भी घिस के आप हटा सकते हो अगर आपका काम करने में प्रॉब्लम हो तो। तो इस जगह में हम क्या करेंगे, एक जंपर करेंगे, और जंपर करने के बाद इसको कैसे हम कार्बन जैसा काम में लाएंगे वो देखते रहिए। ये देखिए दो बिंदी आपको दिखेगा कनेक्शन का, दो बिंदी में जो है कनेक्शन आ रहा है, लेकिन हमारा जो स्विच है ये काम नहीं कर रहा है। तो हम कार्बन का जो बिंदी है दोस्तों, बिंदी को अच्छे से साफ कर लेंगे, कार्बन, कार्बन हटा देंगे बिंदी से। और उसके बाद ये देखिए जो वायर होता है पतला सा वायर आपको मिलेगा, जो कि फाइव कलर का वायर आता है, अच्छा क्वालिटी का।
तो वही से हम क्या करेंगे, एक बिंदी में पहले सोल्ड करेंगे वायर को। ये देखिए निचले वाला बिंदी में हमने सोल्ड कर दिया है। अब ये वायर को ऊपर वाला बिंदी में हम सोल्ड करेंगे। तो ये देखिए तो हमारा स्विच जो है शॉर्ट हो जाएगा अभी। ये देखिए शॉर्ट हो जाएगा, अभी ऑटोमेटिक काम कर रहा है क्योंकि स्विच शॉर्ट हो गया है। मतलब आप स्विच को जब दबाओगे तब काम करना चाहिए, लेकिन इसको हमने शॉर्ट कर दिया तो ये देखिए लगातार काम कर रहा है। तो आप क्या करेंगे, हम एक नाइफ के मदद से बीच में से एकदम मिडिल में से हम वायर को कट लगा देंगे और थोड़ा सा वायर जो है काट के हटा देंगे क्योंकि वो आपस में टच हो जाएगा तो ऑटोमेटिक काम करेगा। अब देखिए अब हम ये बटन को दबाएंगे तो ये देखिए हमारा जो कार्बन का लाइन टूट गया था वो हमने वायर से जंपर करके सही कर लिया है। अब हमारा जो सोर्स का स्विच है ये बिल्कुल काम करेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। ये देखिए, ये देखिए दबाने से हमारा काम कर रहा है। तो दोस्तों आपने देखा हमने multimeter का use karke remote को कैसे repair किया। पहले हमारा multimeter का जो डीसी मोड है वो काम में आता है, उसके बाद multimeter का जो रेजिस्टेंस मोड होता है जो कि हमारा कंटिन्यूटी मोड है उसको भी लगा के हमने कैसे remote को सही किया। तो ओके, thank you.